DAV class eight computer first chapter का page number twelve, wireless network technology, मतलब बिना तार का, बिना वायर का नेटवर्क टेक्नोलॉजी के बारे में हम लोग पढ़ेंगे इस पेज में। तो इसको भी पहले पढ़ लेते हैं। Do you know, क्या तुम जानते हो, the world's first wireless computers communication network, संसार का पहला बिना वायर का, बिना तार का कंप्यूटर कम्युनिकेशन नेटवर्क नोन है, जिसे जाना जाता है एलोहा नेट, जिसे एलोहा नेट के नाम से जाना जाता है, वाज क्रिएटेड मतलब बनाया गया था इन हवाई, हवाई में, बाय ए यूनिवर्सिटी प्रोफेसर, एक यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर के द्वारा बनाया गया था इन 1971 यानी कि 1971 में। बिना तार का कम, कंप्यूटर कम्युनिकेशन नेटवर्क जिसे जाना जाता है एलोहा नेट के ना, नाम से, वह बनाया गया था हवाई में पहली बार बाय यूनिवर्सिटी प्रोफेसर के द्वारा 1971 में। His system used, उनका सिस्टम यूज मतलब यूज किया था, उपयोग किया था रेडियोज, रेडियो का एंड सेवन कंप्यूटर्स और सात कंप्यूटर्स का, लोकेटेड अक्रॉस फोर आइसलैंड, जो कि लोकेटेड मतलब स्थित थे, मतलब रखे गए थे चार आइसलैंड पर, अलग-अलग चार आइसलैंड पर रखे गए थे। दे कम्युनिकेटेड, वे आपस में संवाद किए, कम्युनिकेट किए, विथ अ सेंट्रल कंप्यूटर, एक सेंट्रल कंप्यूटर के साथ, यानी कि सर्वर के साथ, without the use of phone line, बिना फ़ोन, फ़ोन लाइन के उपयोग किए बिना। चलिए अब यहाँ आते हैं हम लोग। There are many wireless mediums available, यानी कि बहुत सारे बिना वायर के मीडियम उपलब्ध हैं, which are used, जिसका उपयोग किया जाता है, टू शेयर और ट्रांसमिट डाटा एंड रिसोर्सेज, जिसका उपयोग शेयर करने में या डाटा और इन रिसोर्सेज को ट्रांसमिट करने में किया जाता है। इन ए वायरलेस नेटवर्क, एक वायरलेस नेटवर्क में, एक बिना तार का नेटवर्क में, फॉर एग्जांपल उदाहरण के लिए, infrared, Bluetooth, radio link, microwave, satellite link ETC. These mediums can send, यहाँ पे कॉमा नहीं होना चाहिए, ये सब मीडियम कैन सेंड मतलब भेज सकते हैं, और ट्रांसमिट डाटा एंड रिसोर्सेज, और डाटा और रिसोर्सेज को ट्रांसमिट कर सकते हैं at different speed and distances, मतलब अलग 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 स्पीड और दूरी के साथ, यानी कि अलग डिफरेंट डिफरेंट स्पीड और डिस्टेंस पर ये लोग डाटा को ट्रांसमिट कर सकते हैं और रिसोर्सेज को ट्रांसमिट कर सकते हैं। Therefore a medium should be carefully selected, इसलिए एक मीडियम को यानी एक माध्यम को ध्यानपूर्वक चुनना चाहिए। Depending upon to what distance and at which speed data और resources are to be transmitted, मतलब ध्यानपूर्वक चुनना एक मीडियम को, यह डिपेंड करता है, डिपेंडिंग अपॉन डिपेंड करता है कि टू what distance यानी कि क्या डिस्टेंस पर, मतलब कितना डिस्टेंस पर, कितना दूरी पर, एंड एट विच स्पीड और किस स्पीड पर डाटा और resources are to be transmitted, मतलब डाटा और रिसोर्सेज को ट्रांसमिट किया जाना है, मतलब भेजा जाना है, कितना दूर भेजा भेजा जाना है और किस स्पीड पर भेजा जाना है, यह इस पर डिपेंड करता है एक मीडियम का चुनाव करना। ब्लूटूथ, हम लोग wire wireless technology wireless technology में ये फर्स्ट है technology Bluetooth. Bluetooth is a wireless technology, Bluetooth एक वायरलेस टेक्नोलॉजी है, बिना तार का टेक्नोलॉजी है। Which use, जो यूज करता है रेडियो फ्रिक्वेंसी, जो रेडियो फ्रिक्वेंसी का उपयोग करता है, टू ट्रांसमिट इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन को ट्रांसमिट करने के लिए, भेजने के लिए, ओवर शॉर्ट डिस्टेंसेज मतलब कुछ ही दूरी पर भेजने के लिए। It allows communication between several devices at a time, यह अलाउ करता है, यह अनुमति देता है कम्युनिकेशन यानी कि संवाद को, यानी कि डिवाइसेज के बीच में इंटरेक्शन को, बिटवीन सेवरल डिवाइसेज कई डिवाइसेज के बीच में, एट अ टाइम एक ही समय में कई डिवाइसेज से, कई डिवाइसेज के साथ अलाउ करता है संवाद को। However it can work only for short distances, हालांकि यह वर्क कर सकता है, यह काम कर सकता है केवल कुछ ही दूरी के लिए। जनरली सामान्यतः दस मीटर और लेस, सामान्यतः दस मीटर या इससे कम। एक्टिविटी क्रियाकलाप। List different games, different games का लिस्ट बनाएं, अलग अलग प्रकार के गेम्स का लिस्ट बनाएं। विच यू हैव शेयर्ड, जो आप शेयर किए हैं। Using Bluetooth technology, Bluetooth technology का यूज करते हुए उन गेम का लिस्ट बनाना है। Also mention how and with whom these games were shared, मतलब कैसे और किसके साथ ये सब गेम शेयर किए थे वह भी मेंशन करना है, वह भी मेंशन करें। तो देखिए एक उदाहरण के लिए आपको दिया गया है कैंडी क्रश सागा एक गेम का नाम है। किसके साथ शेयर किया गया था? तो भाई के साथ, ब्रदर के साथ। कैसे शेयर किया था? यूजिंग मोबाइल का यूज करके। तो उसी तरह से आप प्ले स्टोर में, मोबाइल के प्ले स्टोर में जा कर के बहुत सारे गेम का नाम देख देख कर इसमें लिख देंगे और इसमें ब्रदर सिस्टर जिसके साथ आप शेयर किए थे वो उसका नाम यहाँ पर लिख देंगे और यहाँ पर मोबाइल का यूज करके किए होंगे। ज़्यादातर तो मोबाइल ही का यूज करके करते हैं, या अगर लैपटॉप का यूज करके किए हैं तो इसमें लैपटॉप भी लिख सकते हैं। इस तरह से पेज नंबर ट्वेल्व समाप्त होता है। अगले वीडियो में हम लोग पेज नंबर थर्टीन पढ़ेंगे।